Hello everyone, welcome to ACE UPPSC। मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट स्कीम और जितने नए प्रोजेक्ट लॉन्च हुए हैं वो डिस्कस करेंगे। ये हमारा प्रीलिम्स कोर्स है, test series and current affair. आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके इसको रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और जो हमारा प्रीलिम्स 2020 कोर्स था उससे डायरेक्ट 70 क्वेश्चंस आए हैं, तो नीचे वेरीफाई कर सकते हैं आप, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक पीडीएफ होगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो उत्तर प्रदेश ने जो ease of doing business index है उसमें सेकंड पोजीशन आई है। और बेसिकली जो बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2017-18 था उसमें उत्तर प्रदेश की ट्वेल्थ पोजीशन थी 2017-18 में, और अब ये पोजीशन 2019 में ये सेकंड पोजीशन हो गई है। और उत्तर प्रदेश जो जिस स्टेट से कम है वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की जो है वो फर्स्ट पोजीशन है, उत्तर प्रदेश की सेकंड है। तो उत्तर प्रदेश की जो पोजीशन है वो सेकंड है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में। नेक्स्ट है हमारा उत्तर प्रदेश जो है वो सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है of the country, second largest economy है। तो ये आपको की पॉइंट, ये आपको ऑप्शन दिया जा सकता है कि उत्तर प्रदेश की क्या रैंक है, कितनी लार्जेस्ट इकोनॉमी है, तो ये सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। नेक्स्ट है जो पर कैपिटा इनकम है उत्तर प्रदेश की वो डबल हो गई है, मतलब जो प्रति व्यक्ति आय है वो डबल हो गई है। जो फाइनेंशियल ईयर 2020 है उसमें पर कैपिटा इनकम जो है वो 94,495 हो गई है। तो आपको ये याद रखना है, 94,495। हाल ही में ये न्यूज़ थी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से रिलेटेड। तो उत्तर प्रदेश जो है वो बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट हो गया है इन प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। उत्तर प्रदेश की फर्स्ट रैंक आई है। अंडर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना 27,286 crore rupees has been transfer so far. और ये कितने अकाउंट्स में ट्रांसफर हुए हैं? 241 पॉइंट करोड़। इसके अकॉर्डिंग जो है उत्तर प्रदेश फर्स्ट रैंक में था और अभी जो ये अकाउंट्स हो गए हैं वो इंक्रीज हो गए हैं 2.67 करोड़। 2.67 करोड़ ये अकाउंट इंक्रीज हो गए हैं। और उत्तर प्रदेश की जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में फर्स्ट जो है रैंक है। और ये जो स्कीम है वो स्टार्ट हुई थी वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और ये फरवरी 24, 2019 में स्टार्ट हुई थी और ये गोरखपुर उत्तर प्रदेश से स्टार्ट हुआ था। हाल ही में क्या हुआ है तो work of 5 new expressway, 3 international airport and 10 metro rail project, मतलब 10 सिटीज़ में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट कंप्लीट किए गए हैं बाय उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। और जो उत्तर प्रदेश में 3 इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं वो है वाराणसी में, लखनऊ में, कुशीनगर में। तो ये क्वेश्चन ऐसे भी आ आ सकता है कि उत्तर प्रदेश में कितने इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं, तो उत्तर प्रदेश के अंदर 3 इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। और उत्तर प्रदेश से ज़्यादा जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो तमिलनाडु और केरला में है। तमिलनाडु और केरला में 4 इंटरनेशनल एयरपोर्ट है।
स्टेट जो है वो हाल ही में जो है स्टेट के सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो जाएंगे, आ, क्योंकि आफ्टर जेवर इन नोएडा एयरपोर्ट जो 2023 में बनने वाला है और अयोध्या जो 2022 में बनने वाला है, उसके बाद स्टेट के 5 इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो जाएंगे। अभी हैं 3 और इन दोनों के बनने के बाद जो हो जाएंगे वो 5 हो जाएंगे। और international green field airport greater Noida के अंदर और इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो अयोध्या और कुशीनगर है वो डेवलप किए जा रहे हैं। एंटी रोमियो स्क्वाड जो है वो फॉर्म हुआ है उत्तर प्रदेश के अंदर। और in the field of education free coaching arrange by the government for the competitive student under मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना। मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना के अंदर आपको फ्री कोचिंग्स प्रोवाइड किए जाएंगे, तो आपको ये ध्यान रखना है। अभी 3 इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं, उसके बाद 2 एयरपोर्ट अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है और इसके बाद 5 एयरपोर्ट हो जाएंगे। इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा एयरपोर्ट हो जाएंगे। और एंटी रोमियो स्क्वाड बना है और अभ्युदय स्कीम के अंदर फ्री एजुकेशन और फ्री कोचिंग अरेंज की जाएगी for the competitive exam. Next है हमारा 1% रिडक्शन हुआ है मंडी फी के अंदर और 45 एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है उनको मंडी ड्यूटी से फ्री करा गया है। तो 1% रिडक्शन मंडी फी के अंदर हुआ है और 45 एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को फ्री करा गया है मंडी ड्यूटी से। मिनिमम पेंशन ऑफ 500 रुपीज़ दी जाएगी 51 लाख ओल्ड पीपल को, 28 लाख डेस्टिट्यूट वुमेन को और 22 लाख विडो वुमेन को। तो ये 500 रुपये की मिनिमम पेंशन दिया जाएगा। 10 सिटीज़ को डेवलप किया गया है as a smart city with the funding of government of India. Government of India की फंडिंग से 10 सिटीज़ को किया गया है और 7 सिटीज़ को किया गया है स्टेट गवर्नमेंट की। तो ये टोटल हो जाएगा 17 स्मार्ट सिटी जो हैं वो उत्तर प्रदेश के अंदर बनाई जाएंगी। 10 जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से और 7 स्टेट। तो आपको याद रखना होगा कि टोटल जो है वो 17 है, लेकिन 10 सेंटर की तरफ से हैं, 7 स्टेट की तरफ से हैं, तो ये टोटल 17 है। तो आप इस चीज़ों को ध्यान में रखेंगे। फिर नेक्स्ट है 96% investment proposal has been settled through Nivesh Mitra, जो सिंगल विंडो पोर्टल है उसके थ्रू 96% इन्वेस्टमेंट प्रपोजल सेटअप हुआ है। और इस निवेश मित्रा की ऐप की वजह से ही जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है उसमें उत्तर प्रदेश जो है वो सेकंड रैंक तक पहुंचा है, क्योंकि यहाँ अब इन्वेस्टमेंट जो बिजनेस वो है वो बहुत ज़्यादा ईज में हो गया है। तो इसकी वजह से ही उत्तर प्रदेश जो है वो सेकंड नंबर पे पहुंचा है। तो Nivesh Mitra is one of the factor कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तर प्रदेश की सेकंड रैंक है।
Udyam Sarathi app has been operated for self employment, self, self employment के लिए ये ऐप हुई है। एंड फिर उसके बाद देखते हैं दीपोत्सव ऑर्गेनाइज्ड हुआ है अयोध्या के अंदर, दीप दीपावली हुई है वाराणसी के अंदर, कृष्ण फेस्टिवल हुआ है मथुरा के अंदर, रंगोत्सव हुआ है बरसाना में। तो आप इन सबको याद रखना कि दीपोत्सव कहाँ हुआ है, ये आपको मैच द फॉलोइंग में भी आ सकता है। दीपोत्सव अयोध्या के अंदर, दीप दीपावली वाराणसी के अंदर, कृष्णा मथुरा रंगोत्सव बरसाना के ऊपर। Development of Shravasti, Kapilvastu and Kushinagar under Buddhist circuit. तो बुद्धिस्ट सर्किट से जो उत्तर प्रदेश की जो डिस्ट्रिक्ट चूज हुई हैं वो हुई हैं श्रावस्ती, कपिलवस्तु एंड कुशीनगर। तो ये नंबर भी पूछे जा सकते हैं कितनी हुई हैं, तो ये तीन हुई हैं और तीन ये है। नाम भी पूछा जा सकता है कि मतलब ये तीनों ऑप्शन दे रख दे रखे हैं और इसके साथ एक और ऑप्शन दे दिया जाए तो आपको जैसे वाराणसी या फिर कुछ भी ऐसा ऑप्शन दे दिया जाए तो इन तीनों का डेवलपमेंट हुआ है बुद्धिस्ट सर्किट में। और रा, रामायण सर्किट में जो है वो डेवलपमेंट ऑफ चित्रकूट और श्रृंगवेरपुर का जो है वो डेवलपमेंट होगा चित्रकूट और श्रृंगवेरपुर का रामायण सर्किट में। Development of tourism facility in Agra and Fatehpur Sikri under Jain and Sufi circuit. तो जैन एंड सूफी सर्किट के अंदर आगरा और फतेहपुर सीकरी का डेवलपमेंट होगा। हाल ही में क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ने एक कैलाश मानसरोवर भवन, तो कैलाश मानसरोवर भवन का कंस्ट्रक्शन किया है और ये कंस्ट्रक्शन किया है इंदिरापुरम गाजियाबाद में। और इसके लिए जो अब जो ग्रांट मतलब पर पैसेंजर जो ग्रांट दिया जाएगा वो इंक्रीज हो गया है पचास हजार से एक लाख। तो अब एक लाख जो है वो ग्रांट दिया जाएगा। और हाल ही में क्या हुआ है, जो ये कैलाश मानसरोवर भवन है इसको यूज किया जा रहा है as a Covid care hospital. तो ये कैलाश मानसरोवर भवन को कोविड केयर हॉस्पिटल यूज किया जा रहा है और ये इंदिरापुरम गाजियाबाद में है। अब हम उत्तर प्रदेश की कुछ स्कीम्स देख लेते हैं जो स्कीम्स न्यूज़ में है। तो पहली स्कीम है हमारी one district one product scheme, एक जिला एक उत्पाद योजना। ये स्कीम जो लॉन्च हुई थी वो जनवरी 24, 2018 में हुई थी और ये स्कीम इंप्लीमेंट हुई थी department of micro small and medium enterprise and export promotion, तो एमएसएमई के द्वारा, ये डिपार्टमेंट ऑफ एमएसएमई के द्वारा हुई थी। तो आप एक चीज़ देखिए, कहीं आप देखते हैं डिपार्टमेंट और कहीं आप देखते हैं मिनिस्ट्री।
तो क्या होता है, जब जो ये मिनिस्ट्री होती है वो सेंटर के लिए होती है। तो जब अगर यहाँ होता ministry of micro small and medium enterprises, तो इसका मतलब होता है ये सेंट्रल ने प्रोजेक्ट किया है। और लेकिन अगर यहाँ डिपार्टमेंट ऑफ ये लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि ये स्टेट के थ्रू है। तो डिपार्टमेंट जब आता है वो स्टेट के होता है और ये मिनिस्ट्री जो है वो सेंटर में है। लेकिन काफ़ी जो मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री के अंदर भी अपने अलग डिपार्टमेंट होते हैं। लेकिन जब आप स्टेट के, जैसे स्टेट का कोई भी अगर मिनिस्टर होता है तो वो डिपार्टमेंट ऑफ एमएसएमई का मिनिस्टर होगा, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई का मिनिस्टर नहीं होगा। तो आप इन सारी चीज़ों को ध्यान रखेंगे। तो ऑब्जेक्टिव क्या था इस स्कीम का? To to provide small and medium enterprises और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को इंकरेज करना। और इस स्कीम के अंदर पाँच लाख पाँच लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल चुका है और eighty nine thousand crore have been exported from these small and medium enterprises. तो इस स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस से एटी नाइन थाउजेंड करोड़ जो है वो एक्सपोर्ट हो चुके हैं और पाँच लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल चुका है। तो बेसिकली एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है कि किसी भी एक स्टेट से एक प्रोडक्ट को चूज़ कर लिया और उस प्रोडक्ट के लिए डेवलपमेंट स्टार्ट हो रहा है, जिससे जो भी आर्टिसंस हैं और जिन्हें उन लोगों को जो लघु उद्योग में काम कर रहे हैं उन लोगों को प्रमोट किया जाए। नेक्स्ट हमारी स्कीम है किसान कल्याण मिशन। तो किसान कल्याण मिशन जो है जनवरी सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हुआ था। बेसिकली इसका काम क्या था कि जो फार्मर्स की इनकम है उनको डबल करना। और ये स्कीम लॉन्च हुई थी Dadupur village of Sarojini Nagar block of Lucknow. और under this scheme the state government like horticulture, Mandi Parishad, animal husbandry, sugar cane, food suppliers, fisheries and panchayat will work together. और इसमें जो है हंड्रेड जो प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं उनको ऑनर किया जाएगा in each district by selecting there as role model. और basically it will help farmer to benefit from various scheme like PM Kisan Samman, Kisan credit and PM Fasal Bima Yojana. तो किसान कल्याण मिशन को आप याद रखेंगे, जनवरी सिक्स से डबल फार्मर इनकम, और ये लखनऊ के ब्लॉक से सरोजनी नगर में ये लॉन्च हुई थी। नेक्स्ट हमारी स्कीम है मिशन रोजगार योजना। ये जो है पाँच दिसंबर 2020 को लॉन्च हुई थी और इस ऑब्जेक्टिव क्या था? To provide employment to the youth of the state. और जितने भी आ, इसका एफर्ट था कि एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना है to the unemployed citizen under under this mission. और एम्प्लॉयमेंट और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी दी जाएंगी to twenty twenty four point thirty lakh unemployed from December five twenty twenty to January seven twenty twenty one. तो जनवरी सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी वन से लेके दिसंबर मतलब दिसंबर 5 2020 से लेकर जनवरी 7 2021 तक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ वो प्रोवाइड की जाएंगी। और इसका जो टारगेट है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप इसको ध्यान रखिएगा। इसका जो टारगेट है वो है कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ 50 लाख यूथ को प्रोवाइड की जाएंगी। तो अभी तक जो है 24.30 जो है अनएम्प्लॉयड सिटीजन को प्रोवाइड की गई है इतने तक, और इसका टारगेट जो है 50 लाख। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि कितने यूथ को इसको प्रोवाइड किया जाएगा और ये कब लॉन्च हुई थी। तो 50 लाख को प्रोवाइड की जाएंगी। और इसमें एक बात और है ध्यान देने वाली कि under this scheme only those youth of the state will be considered eligible who are unemployed और who have lost their job during corona virus epidemic. तो उनको सिर्फ लिया जाएगा या तो कोई अनएम्प्लॉयड है या फिर कोरोना के टाइम में वो अनएम्प्लॉयड हो गया, मतलब उसने अपनी जॉब खो दी है कोरोना के टाइम में, सिर्फ उन लोगों को इसमें कंसीडर किया जाएगा, उसके अलावा नहीं किया जाएगा। टारगेट क्या है, 50 लाख यूथ को एम्प्लॉयड करना, और 5 दिसंबर को ये स्कीम जो है वो लॉन्च हुई थी। नेक्स्ट देख लेते हैं कन्या सुमंगला योजना। तो कन्या सुमंगला योजना 25 अक्टूबर 2019 लखनऊ में हुआ था। और बेसिकली इस स्कीम का काम क्या है कि मॉनेटरी बेनिफिट पहुंचाना गर्ल चाइल्ड को for the upliftment of the girl girl child, मतलब जितनी भी सोशल लेवल्स हो रही हैं गर्ल चाइल्ड के साथ, और उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक मॉनेटरी बेनिफिट दिया जाएगा। और इस स्कीम का बेसिकली जो फोकस है कि helping the girl child to complete her education, establishing the equal child sex ratio, तो चाइल्ड सेक्स रेशियो में इंक्रीज करना, फीमेल फीटिसाइड को एंड करना, और पॉजिटिव एक माइंडसेट टुवर्ड्स गर्ल चाइल्ड, मतलब जो लड़की है वो एक बोझ नहीं है, तो उसका एक पॉजिटिव माइंडसेट, मतलब अगर गवर्नमेंट अपनी अपनी तरफ से जो मॉनेटरी मॉनेटरी बेनिफिट देगी तो लड़कियों को एक बोझ नहीं समझा जाएगा, और एक जो पॉजिटिव माइंडसेट है वो गर्ल्स के प्रति वो हमारा इंक्रीज होगा, फीमेल फेटिसाइड भी नहीं होगी, क्योंकि आधे लोग यही समझ लेंगे कि यार जब इनके लिए एक मॉनेटरी बेनिफिट प्रोवाइड हो रहा है तो हम ना करें। कुछ लोग लालच में भी कि इसका पैसा हम रख लेंगे तो फीमेल फेटिसाइड भी नहीं होगा। मतलब गवर्नमेंट की तो मंशा ये नहीं है, गवर्नमेंट की तो मंशा यही होती है कि वो पैसा जो है वो फीमेल चाइल्ड के डेवलपमेंट के लिए ही लगे, आ, लेकिन रियलिटी तो सबको ही पता है कि पैसा किस तरह से जो है उसके पेरेंट्स उसके रिलेटिव किस तरह से यूज़ करते हैं। तो लेकिन काफ़ी हद तक गवर्नमेंट तो अच्छा ही सोच के करती है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं कि under this the eligible child are provided assistant of rupees पंद्रह हज़ार रुपये इन सिक्स डिफरेंट कैटेगरीज। तो पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे सिक्स डिफरेंट कैटेगरीज में। टू थाउजेंड रुपीज रुपीज़ दिए जाएंगे डॉटर का बर्थ होगा, एक थाउजेंड रुपीज़ दिया जाएगा जब उसको वैक्सीनेशन होगा, और टू थाउजेंड रुपीज़ दिए जाएंगे जब उसका एडमिशन होगा फर्स्ट क्लास में, टू थाउजेंड रुपीज़ दिए जाएंगे जब वो सिक्स क्लास में आ जाएगी, और नाइन्थ क्लास में आने के बाद थ्री थाउजेंड रुपीज़ दिए जाएंगे और फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिए जाएंगे जो वो ट्वेल्थ क्लास में आ जाएगी, और taking, uh, admission in a two year diploma course, और फिफ्टीन जो थाउजेंड है वो इन टोटल दिया जाएगा उसे। तो आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि फिफ्टीन थाउजेंड दिया जाएगा इन सिक्स डिफरेंट कैटेगरीज। और बजट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन के, अ, में जो इस स्कीम है उसको बारह हज़ार करोड़ रुपए एलोकेट हुए हैं कन्या सुमंगला स्कीम को। नेक्स्ट है हमारा मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना। मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना, तो ये स्कीम लॉन्च हुई है बाय चीफ मिनिस्टर, अ, पंद्रह फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। जो इस स्कीम का मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि फ्री कोचिंग प्रोवाइड करना to student for competitors like I S, P C S, N D A, C D S, NEET. तो क्या हुआ है, जो, अ, जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि कोचिंग्स को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, बेसिकली आप इन सब चीज़ों के लिए ही जो यूट्यूब है उसने काफ़ी अच्छी चीज़ करी है कि आप घर बैठे अपना बहुत सारा फ्री कोचिंग्स जो है यूट्यूब के थ्रू आप वीडियोस दे रख-, देख सकते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, अ, पार्ट ले सकते हैं। तो गवर्नमेंट मुझे लगता है इसी चीज़ से इंस्पायर हो गया, उसने ये स्कीम रखी होगी कि, अ, इतना यूट्यूब पे इतनी एजुकेशन चल रही है, फ्री एजुकेशन, तो हम भी कुछ इस टाइप से करते हैं। तो इसी के लिए जो उन्होंने फ्री कोचिंग जो है अब दी जाएगी I S, P C S, N D A, C D S के लिए, और इन सब बच्चों को जो are unable to get coaching due to financial restriction. तो फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस की वजह से जिन लोगों को कोचिंग नहीं मिल पा रही है उनको फ्री कोचिंग दी जा-, दी जाएगी। और बजट ट्वेंटी ट्वेंटी में जो गवर्नमेंट है उसने ये भी अनाउंस किया गया है कि इस स्कीम के थ्रू जो एलिजिबल स्टूडेंट्स हैं उनको टैबलेट्स भी दिए जाएंगे। तो आप टैबलेट्स के थ्रू ऑनलाइन कोचिंग में आराम से आप पढ़ सकते हैं, अपने नोट्स पीडीएफ जितना भी है आप आराम से शेयर कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है सरकार का कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए आपको फ्री कोचिंग प्रोवाइड की जा रही है। नेक्स्ट है मिशन शक्ति अभियान। तो बेसिकली क्या है, इस मिशन का काम क्या है, uh, it's aim of safety dignity of women and girl child. और ये स्कीम जो लॉन्च हुई थी वो अक्टूबर सेवनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर लॉन्च हुई थी। बेसिकली, uh, इसमें क्या है, एटीन डे कैंपेन रन हुआ था, uh, शरदीय नवरात्रि से लेके वसंतिक नवरात्रि का। इसमें ट्रेनिंग, सिक्योरिटी और respect for women, uh, through all seventy five district, five twenty one blocks, six thirty urban bodies और जित पंचायत, पुलिस स्टेशन सबके अंदर जो है अवेयरनेस प्रोवाइड की थी। एक अवेयरनेस प्रोग्राम कंडक्ट हुआ था मिशन शक्ति अभियान में। तो आप ये भी पू-, पूछा जा सकता है मिशन, अ, शक्ति अभियान कब लॉन्च हुआ था, अक्टूबर सेवनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी में लॉन्च हुआ था। और इसके जो एम था वो से, अ, मतलब safety, dignity of women and girl child, अ, जो है अवेयरनेस प्रोग्राम उसको कंडक्ट करना था।
तो हमने अपने जो इम्पोर्टेंट जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम थी, प्रोजेक्ट थे, गवर्नमेंट के थ्रू जितने इनिशिएटिव थे, गवर्नमेंट की क्या पोजीशन है डिफरेंट रैंक्स में, वो सब हम इसमें डिस्कस कर चुके हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है ACE UPPSC, यहाँ फ्री डेली क्विज होता है, एडिटोरियल होता है, आंसर राइटिंग होती है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और ये टेलीग्राम चैनल आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको डेली वीडियोस, मतलब यहाँ आपको कंटिन्यूसली आपको वीडियोस मिलता रहेगा, आपके प्रिपरेशन के लिए वो हेल्पफुल होगा। Thank you and all the best.